So, uh,
तो सहज बैठने से आपकी बात नहीं बन रही। आप और ज़्यादा सक्रिय प्रक्रिया कर सकते हैं। किसी भी चीज़ को करने के अलग अलग तरीके इसलिए बनाए जाते हैं क्योंकि वही व्यक्ति, ज़रूरी नहीं है कि एक व्यक्ति अपने जीवन के हर दिन ग्रहणशीलता के एक से स्तर पर हो। इसलिए मंत्र का उच्चारण है, मौन है, साधना है, ऐसी दूसरी कई सारी प्रक्रियाएँ हैं। आप अगर सिर्फ़ इन तीनों को ले लें, गुरु पूजा है, एक सरल मंत्र है, या मौन होकर बैठना, या साधना, इनमें से कोई एक चीज़ आप करिए, ये काम करेगा। अगर आप और उपस्थिति को महसूस करने की कोशिश ना करें, आप कल्पनाएँ करने लगेंगे। महत्वपूर्ण बात यह नहीं है कि मैं उपस्थित हूँ या नहीं, आप मौजूद हों। अगर आप एक जगह पर बैठते हैं तो ज़्यादातर समय आप उस जगह मौजूद नहीं होते, आप पूरा ब्रह्मांड घूम लेते हैं। अगर आपका मन ऐसी अवस्था में है तो सबसे अच्छा होगा कि आप मंत्र जाप करिए या कोई साधना करिए या गुरु पूजा करिए, ताकि आप मौजूद रहें। अगर आप मौजूद हैं तो मैं हमेशा मौजूद हूँ।
always.
मैं अभी तक असफल नहीं हुआ। अगर मैं अपना शरीर छोड़ देता हूँ तो भी मैं उपस्थित रहूँगा। तो आपको उपस्थित होना होगा, यही सबसे ज़रूरी बात है। आपकी उपस्थिति, मेरी उपस्थिति में कोई दिक्कत नहीं है। ज़रूरत आपकी उपस्थिति की है। आपकी जगह कोई दूसरा यस मैम बोलकर हाजिरी नहीं भर सकता जब आपका नाम लिया जा रहा हो। तो आपको मौजूद होना होगा। जिस भी तरीके से आपसे बन पड़े, आप वैसे मौजूद रहें। आप कुछ किए बिना मौजूद नहीं रह सकते तो कुछ कर लें। आप प्रेजेंस टाइम को अपना गुरु पूजा टाइम बना लीजिए। आप ये कीजिए, आपके लिए यही हल है। ये आपके मौजूद होने के बारे में है। आपका मौजूद होना वास्तविकता का एक दूसरा आयाम है। मैं, क्या मैं मौजूद हूँ? मैं हूँ। क्योंकि उपस्थिति कोई भौगोलिक चीज़ नहीं है। सद्गुरु, क्या आप मेरे घर में मौजूद हैं? मैं सारे दरवाजों पर ताले लगा दूँगा। क्या आप दरवाजे तोड़कर अंदर आएँगे? आप कम से कम अपने दरवाजे खुले क्यों नहीं रखते? मुझे ज़बरदस्ती दरवाज़ा तोड़कर चोरों की तरह क्यों आना होगा? वैसे चोर दरवाज़ा तोड़कर नहीं आता।
चुपचाप आ जाता है। क्यों? आप दरवाजे खोलकर क्यों नहीं बैठते? ये आपकी मौजूदगी की बात है।
Right now.
अभी आप चारों ओर बिखरे हुए हैं। तो अगर आप यूँ ही उपस्थित नहीं हो सकते तो मौजूद रहने के लिए किसी गतिविधि का प्रयोग करें। गुरु पूजा एक गतिविधि है। या अगर समय और स्थान ऐसा है कि आप गुरु पूजा नहीं कर सकते तो कम से कम मंत्र का जाप करें। ये भी एक प्रकार की गतिविधि है। हल्की सी, लेकिन चलेगा। बस यूँ ही बैठे हुए उपस्थित रहने में आमतौर पर या तो काफी तैयारी करनी पड़ती है या बाहरी ऊर्जा की मदद लगती है। अधिकतर लोग जब पहली बार इनर इंजीनियरिंग प्रोग्राम में आते हैं तो सबसे पहले वो कहते हैं, मैं तीन घंटे नहीं बैठ सकता। तो हमने इसे सवा तीन घंटे कर दिया, क्योंकि लोगों ने कहा कि वो तीन घंटे नहीं बैठ सकते। मुझे लगा कि तेरह की तरह शायद तीन भी बुरा अंक है, तो मैंने कहा क्लास सवा तीन घंटे की कर दो। सद्गुरु, अमेरिकी लोग सवा तीन घंटे नहीं बैठ सकते, हमारे टीचर्स और दूसरे लोगों ने मुझसे कहा। मैंने कहा कोई बात नहीं, वो सवा तीन घंटे ही बैठेंगे। सिर्फ पहले दिन उन लोगों को परेशानी हुई, दूसरे दिन से लगभग सारे लोग बैठने लगे। उन लोगों को छोड़कर जिन्हें किसी तरह की बीमारी थी, वो चलता है। क्योंकि अगर आप भाव विभोर करने वाली कोई चीज बनाते हैं तो वो बैठेंगे, क्योंकि फिर उन्हें समय का होश नहीं रहेगा। वो समय के बारे में नहीं सोचते। और वैसे भी समय और स्थान और ब्लैडर की साइज, ये सभी आपकी बनाई चीजें हैं। आप ये सब खुद ही बना रहे हैं। ये जीवन के बारे में आपका अपना कॉन्सेप्ट है। तो
Now presence.
अब उपस्थिति, आप मेरी चिंता ना करें, बस आपको उपस्थित होना होगा। मैं मौजूद ही रहता हूं हमेशा। पर सद्गुरु 6:20 को डेट्रॉइट टाइम के हिसाब से आप तो सो रहे होंगे। आप चिंता ना करें, मैं उपस्थित हूं। अगर मैं मर जाऊं फिर भी मैं उपस्थित हूं।